हेलो एवरीवन, आज है सेकंड अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Zomato के बारे में। और आज और आज इसके बारे में बात करना बनता भी है क्योंकि भैया 20% की तेज़ी है और दो तीन बहुत बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। और इससे पहले कि आप ये कहो कि भैया जब तेज़ी आई तब जाके बनाना शुरू किया, तो अगेन Zomato के ऊपर आठ दिन पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, तब शेयर 48 रुपीज़ का था, तब भयंकर गिरावट चल रही थी और मैंने कहा था कि अगर 45 के नीचे Zomato का शेयर मिलेगा तो खरीदारी के मौके बनेंगे शॉर्ट टर्म के लिए। और 45 के नीचे तब ये गया भी था और अब वापस दो दिन में बड़ा बाउंस बैक है। तो बात करेंगे Zomato को लेकर कि आखिर हो क्या रहा है, बड़ी ब्लॉक डील भी हो रही है और कंपनी के मैनेजमेंट की तरफ से भी, भी बड़ी कमेंट्री आई है, रिजल्ट्स भी आए हैं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पचपन रुपए का शेयर है Zomato का, बीस परसेंट की बड़ी रफ्तार है। एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Zomato के शेयर में जहां गिरावट आई थी वहां से बाउंस बैक आ गया, जीरो परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन फिर भी फिफ्टी नाइन रुपीज से टूटकर फोर्टी वन तक गया था ये, और बाद में बड़ी रफ्तार। ये जब टूट रहा था ना तब मैंने वीडियो बनाकर ये भी कहा था, यहाँ पे था तब ये शेयर, मैंने ये भी कहा था कि देखो पहली चीज़ तो ये कि डरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर मौके डेफिनेटली बनेंगे और अगर ये शेयर आपको 40 से 45 के बीच में मिले तो खरीदारी के मौके हैं। ये मैंने पहले भी कहा था, अब भी कहूँगा। अब जब तेज़ी बन गई है तो कहाँ पर मौके बन सकते हैं वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप देखो तो भैया बड़े लेवल से टूट कर ये आया है और काफ़ी ज़्यादा ये टूटा है। सबसे पहला जो रीज़न था इस गिरावट का वो ये था कि भैया काफ़ी ज़्यादा क्राइसिस इंडिया में देखने को मिल रहे थे, और दूसरी जो ब्लिंकिट की डील हुई, जो हाल फिलहाल में गिरावट आई, जो ब्लिंकिट की डील हुई, क्योंकि अभी अगर हम देखें तो ब्लिंकिट एक ऐसी कंपनी है, ई कॉमर्स कंपनी है, क्विक कॉमर्स कंपनी है ये। और ऐसे में अगर हम बात करने जाए तो मार्केट में ऑलरेडी जो स्टार्टअप कल्चर है, जो स्टार्टअप्स पैसा नहीं बना पा रहे हैं उनके लिए दिक्कत तो हो ही रही है, ठीक है, उनको नई फंडिंग नहीं मिल रही। और ब्लिंकिट एक ऐसी कंपनी है जो प्रॉफिट में पहली चीज़ नहीं है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है उसका एक इम्पैक्ट पड़ेगा, वो भी ऐसे माहौल में खरीदना। लेकिन शेयर टूटा, लेकिन लेकिन आप ये भी सोचिए कि क्या आपको लगता है कि Zomato क्या बर्बाद होने वाली कंपनी है? दस साल बाद का मैं यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ, एटलीस्ट एक दो साल का आप यहाँ पर आउटलुक देखिए कि एक दो साल में कंपनी बर्बाद नहीं होने वाली है। और जाहिर सी बात है जब सस्ता मिल रहा हो मौके बनते हैं खरीदारी के। एक बड़ा करेक्शन आया यहाँ पर, लेकिन अब वापस भागने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर जो बड़ी खबर आई है, जो आज के दिन की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि big block deal expected in Zomato tomorrow. मतलब कल, आज की खबर है, मतलब कल एक बहुत बड़ी ब्लॉक डील होने वाली है Zomato में। और अभी कौन बेच रहा है वो तो डिस्क्लोज नहीं हुआ है, लेकिन जो ऑफर है वो कितने का है भाई साहब, 2940 करोड़ के आसपास का ये इतना बड़ा ऑफर है। और जो प्राइस रेंज है, मतलब कितने रुपए के आसपास ये ब्लॉक डील होने वाली है, तो 48 से 54 रुपीस पर शेयर के बीच में ये ब्लॉक डील होने वाली है। और अगर हम साइज की बात करें, साइज की बात करें, ऑफर साइज अगर हम देखें तो 7.80% स्टेक ये यहाँ पर बेचा जा सकता है कल। BOFA Securities will be the sole book runner for this deal. तो कल पता चलेगा कि किसने बेचा, किसने खरीदा। और जब इतनी बड़ी ब्लॉक डील हुई है तो जाहिर सी बात है मार्केट भागेगा, शेयर भागेगा। दूसरी एक बहुत बड़ी खबर यहां पर है, और दूसरी खबर ये, देखो Zomato ने लॉस तो दिखाया है, ठीक है, कंपनी ने कितना लॉस दिखाया है, 186 करोड़ का लॉस दिखाया है, जो कि देखा जाए तो कम है, क्योंकि पिछले साल 360 करोड़ का लॉस हुआ था इनको, ठीक है, तो उससे तो कम ही है। जबकि रेवेन्यू देखा जाए तो 1415 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू है। दूसरी ओर Zomato को लेकर अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा सेल ऑफ हमें देखने को मिल रहा था। तो ऐसे में जो Zomato के भैया सीईओ है दीपेंद्र गोयल, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट भी आया था कि अब उनके पास कौन-कौन सी कंपनी है जो ब्लिंकिट को अक्वायर करने को लेकर ये सारी चीज़ें चल रही थी। तो यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि now that the Zomato Blinkit deal is approved, we have three companies, Zomato, Blinkit and Hyperpure, in the order of business size impact. ठीक है, in addition to these three we are also feeding India. We are now at a stage of life where we are maturing from running. देखो अभी क्या है कि पहले तो धीरे धीरे इवॉल्व हो रहे थे, लेकिन अब जोरदार भाग रहे हैं ये लोग। उसके अलावा एक चीज ये भी है कि we are transition from company where I was the CEO to place where we have multiple CEO running each of our business. ठीक है, मल्टीपल सीईओ हैं हाल फिलहाल में, क्योंकि जाहिर सी बात है जब कंपनी अलग होंगी तो सीईओ भी अलग होंगे यहाँ पर। And all acting as peers to each other, और सभी जो है वो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम भी कर रहे हैं। यहाँ पर जो सबसे बड़ी चीज है वो ये है कि ब्रोकरेज फर्म की commentary, Goldman Sachs buying rating है, सौ रुपए का टारगेट दिया है गोल्डमैन सैक्स ने, ठीक है, as the revenue was in line and profitability improved, ये कहना है गोल्डमैन सैक्स का। मॉर्गन स्टेनली ओवरवेट की रेटिंग है, अस्सी रुपए का टारगेट मॉर्गन स्टेनली ने भी दिया है। यूबीएस खरीदारी की सलाह है, 95 रुपीस का टारगेट यूबीएस की तरफ से दिया गया है। तो तीन दिग्गज ब्रोकरेज फर्म, उन्होंने काफी पॉजिटिव रवैया अपनाया है Zomato को लेकर। Zomato देखा जाए तो वॉल्यूम्स बहुत हाई है आज के, 53 करोड़ भाई साहब, सिर्फ एनएसई में 53 करोड़ के आसपास और बीएसई में 8 crore. Heavy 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 volumes है। कंपनी में सबसे अच्छी बात है कि रेवेन्यू में लगातार तेजी है और जो लॉसेस थे वो धीरे धीरे कम हो रहे हैं और यही वजह है Zomato में कि तेजी देखने को मिल रही है पिछले दो दिनों से। कल भी तेजी थी, आज भी तेजी है। और तो और Zomato को लेकर अगर हम देखें तो Zomato में according to money control user 45% लोग कह रहे हैं कि बेचो, 52% लोग कह रहे हैं खरीदो। यहाँ पर मेरी क्या कमेंट्री है मैं वो भी बताऊंगा, लेकिन Zomato में रेवेन्यू में बढ़िया जंप आया है, ठीक है। और अब ये रेवेन्यू लगातार बढ़ रहे हैं क्योंकि इनके रेवेन्यू इस बार ही 1400 करोड़ के से भी ज़्यादा के देखने को मिले, तो आराम से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2023 में ये 6000 करोड़ तक पहुंच सकते हैं। प्रॉफिट में कंपनी अभी भी नहीं है। खरीदारी करने का सही मौका ही कहना है टिकर टैप का, मेरा नहीं। 78% एनालिस्ट कहते हैं कि खरीदारी करो, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करने जाए तो होल्डिंग में रिटेल वालों के पास अभी भी 4.41% की ही होल्डिंग है, ज़्यादातर होल्डिंग अदर पार्टीज के पास है, लेकिन अब बहुत सारे हैंड एक्सचेंज होने वाले हैं। एक बड़ी ब्लॉक डील की खबर ऑलरेडी आ चुकी है, तो नेक्स्ट क्वार्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा ये देखने के लिए कि क्या क्या बदला है यहाँ पर। देखो Zomato पहली चीज़ तो ये कि भैया बहुत ही रिस्की कंपनी है, ये हमसे समझना होगा, और ये वो कंपनी नहीं जो सालों साल चलेगी। इनका जो फ्यूचर है वो अभी के लिए मैं मानता हूँ कि 3-4 सालों तक अभी भी टिकी रहेगी ये, लेकिन 10 सालों तक ये रहेगी ये कोई नहीं कह सकता, क्योंकि जिस स्पेस में है, जिस बिजनेस में ये कंपनी है, वहां पर भैया दायका सबको बदलता है, ठीक है। तो मैं अभी के लिए इतना ही कहूंगा कि शॉर्ट टर्म के लिए मुझे लगता है कि Zomato में पोटेंशियल जरूर है, तब जब ये सस्ता मिल रहा हो तब खरीदारी के मौके। अभी भी मैं ये नहीं कहूंगा कि जाके खरीद लो, लेकिन 50 रुपए के नीचे जाता है तो थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, बाकी की क्वांटिटी 40 रुपए अगर जाता है बहुत रेयर केस में तब ऐड करके चल सकते हो। Zomato अगेन ऐसी कंपनी भी नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा हैवी इन्वेस्ट करके बैठ जाओ, हल्का फुल्का निवेश ही करना, ज़्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट करके मत बैठ जाना। तो रिस्की बेट है, लेकिन जितना रिस्क है उतना रिवॉर्ड भी है। ये हमने पिछले 2 दिन में देखा भी सही, और मैंने पहले भी कहा था कि 40 से 45 खरीदारी वाला माहौल बनेगा वहां पर, तो बेचना मत इसको। अभी भी मेरी बेचने की सलाह नहीं है, पहले कल क्या हो रहा है, बाजार में किसने खरीदा है, क्या सिचुएशन है, उसके हिसाब से ज़रूर हम बात करेंगे। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Zomato के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.